आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है पालिया साब शुरुआत आप करें लॉंग टम पिक के साथ बताएं सर आपकी प्रसंद का शेर गुड मॉर्निंग अनिर जी गुड मॉर्निंग एवरिवन तो लॉंग टम पिक में जो इस्टॉप पसंद आ रहा है वहें नौसिल इस्टॉप में अच्छा बेस बना है और अल्मोस्ट अगर हम देखे तो पिछले पांच से साथ महिनों के एक कंसलिडेशन रेंज का ब्रेक पचास रुपे तक की अपसाइड इसमें लॉंग टम के साथे में दिख सकती है चोटी मोटी डिप में इसको एक्युमिलेट किया जा सकता है डाउंसाइड में जो स्टॉप लॉस रखना होगा वो करी वहोगा टू थर्टीफाइव के आस पास तो नोसिल पर बाय करने के सल अनिल जी प्योर्ली रेजर्ट आपके हाड़ वर्क और डिटिकेशन का और अनिल जी विश्यों वर्य बेस्ट कीप शाइनिंग के मामले में तो हम आपका मुकाबला कभी करी नहीं पाएंगे जितना शाइन आप करते हैं उसका तो कवाल ही अलग है लेकिन बिलकुल आपकी जी आपके शियर्ट के वारे जांट आपके शएर्यों पाया है तो यह दूना में सुनता हूं इंद और उससे ज्यादा सच और खूब शुरत बहुत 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 अब तो यह अठागा है और जितना इंद ने के लोग मुझे प्यार करते थे पिछले बार तक उससे ज्या तो पहले से जाना खूबसूरत भी और इंदॉर के लोग भी पहले सी जाना खूबसूरत हो चुके तो इसलिए आपको बहुत-बहुत बनाई कॉंप्लिमेंट अरे मतलब गजब का क्रेज है मतलब आप तहां मुंबई में हो आपको इंदॉर में होना चीए तो अनिल जी बिल से सेशन से और बिलकुल आपने बताया इंदॉर दिन बदिन खूबसूरत होते जा रहा है और हमें लगता है कि यह जो क्लीनेज सीटी का जो एक बना हुआ है कंटिनुटी यह हमें लगता है कि इंदॉर अभी और आके आपको तक और रख रख नहीं क्यूं पड़े चक्कर अदूर आप भी खाया है तर लुष जोष्पानी भी खाया हुआ है हमें वे अनुकर में आपको इस नुकरा आपको में पुत परसंद है करता है कि अध्यक्ल का तो आप तो आफ़्ोड कर सूपर खाना हें वालमते हां वाह को खाता है यहां इन दुटावी में जालिशी ल बोल कर बताना जाते हैं गौतम जी को इन पर करिएगा आप फोकस बहुत बहुत धनीवाद गौतम जार समय देने के लिए और बाजार में के बारे में हमारे दर्श को डाइरेक्शन देने के लिए गौतम शाह गोली लोक से बताते हुए बाजार की तेजी जाबर दस्त है आपे अगरी मन्तिपल चाट पे बनते वे दिखाया जिस तरीके से स्टाफ में सटेन अप्रेंड वीक ली वन थी चाट पर बने वे अमने लगता है यहां से मोमनटम फर्थर एक्सेंड करते वे दिखेगा उप-साइट के टार्गिट यहां पर हमें लगता है यहां सकते कर सो रुपे से 110 रुपे की तरफ ये स्टॉप बढ़ते में दिख सकता है, चोटी मोटी गिरावट में इसको एड़ किया जा सकता है, स्टॉप लॉस जो रखना होगा, वो करी होगा 68 रुपीज के आस-पास, तो NBCC पर बाय करने की सलह है, पोजिशनल पिक में, कि NBCC यहां पर एक्षिन भरफूर बनता हुआ दिख रहा है, खरीदारी करके चलें, ठीके रहे हैं, बने रहे हैं, एक और स्टॉक है दीप जहां पर बड़ा एक्षिन है, एक बार सेरी साफ से पोजिशनल पिक लें, उससे पहले उस पर डिसकुशन करना है जरूरी क्योंकि इन्वेस्टर्स पूछ रहे हैं मुझे, इरेडा, बत्तिस रुपए का इश्यू प्राइस और इरेडा आज फिर से सर्कुट लगाने को तयार है, एक के बाद एक लगातार एक्षिन में स्टोक बढ़ता हुआ दिखा, बत्तिस वाला बया ऐसी और आपको याद होगा, मैं अगे लगता है, बैंक ओफ इंडिया को यहां पर बाई किया जा सकता है, अगर हम देखे तो सारे पी एस्यू बैंक में एक अच्छा मोमेंटम बना हुआ है, बैंक इंडिया में अगर हम देखे तो किछले स्विंग हाई का ब्रेक आउट यहां पर अल्रेडी होते वे ओके तो बैंक ओफ इंडिया पर करें खरिदारी, QIP को भी बढ़िया रिस्पॉंस मिला था, हमारे भी रेडार पर था, और वहां से देखे स्टॉक में भी आपको जबरदस आक्शन देख सा है, वैसे तो आज PSU बैंक का दिन बना भी हुआ है, आईए, दस की कमाई एक जै था, बार पर था, आधे वन तक खरें दिये एए, इसमेद स्टॉक जो स्टॉक जीप लगाना होगा, और यह था, तो आजिखे आज़े